जीके मस्ती एमएस में आप लोगों का फिर एक बार स्वागत है। इतिहास लूसेंट ऑप्शनल वाली जो श्रृंखला चल रही थी, उसके साथ साथ में जो एक्सप्लेन चल रहा था, उसमें पहला टॉपिक सिंधु घाटी की सभ्यता ये कंप्लीट कर लिया गया है। किरण बुक से भी एक्सप्लेन किया, वो भी कंप्लीट हुआ, और जो लूसेंट बुक का है वो भी कंप्लीट हुआ। आज वैदिक संस्कृति दूसरा टॉपिक जो ऑप्शनल वाले लूसेंट है। पहला क्वेश्चन है, पूर्व वैदिक या ऋग वैदिक संस्कृति का काल किसे माना जाता है? तो पूर्व वैदिक या ऋग वैदिक संस्कृति का काल 1500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व माना जाता है। 1500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व माना जाता है। तो ये तो पहला क्वेश्चन हुआ। थोड़ा वैदिक सभ्यता पर लूसेंट बुक से प्रकाश डालते हैं। वैदिक काल का विभाजन दो भागों में होता है, एक ऋग वैदिक काल और दूसरा उत्तर वैदिक काल। ऋग वैदिक काल 1500 से 1000 ईस्वी पूर्व और उत्तर वैदिक काल 1000 से 600 ईसा पूर्व, ये कालक्रम इनका डिवाइडेड किया गया। ऋग्वैदिक काल 1500 से 1000 ईस्वी पूर्व और उत्तर वैदिक काल 1000 ईस्वी पूर्व से 600 ईस्वी पूर्व। आर्य सर्वप्रथम पंजाब एवं अफगानिस्तान में बसे। मैक्स मूलर ने आर्यों का मूल निवास स्थान मध्य एशिया को माना है। मैक्स मूलर ने आर्यों का मूल निवास मध्य एशिया को माना है। आर्यों द्वारा निर्मित सभ्यता वैदिक सभ्यता कहलाई। आर्यों द्वारा विकसित सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। आर्यों की भाषा संस्कृत थी। आर्यों के प्रशासनिक इकाई आरोही क्रम में इन पांच भागों में बटे हुए थे। आरोही क्रम में इन पांच भागों में बटे हुए थे। कौन कौन? कुल, ग्राम, विष, जन, राष्ट्र। कुल, ग्राम, विष, जन, राष्ट्र। ग्राम का मुखिया ग्रामीणी कहलाता था, विष का प्रधान विस्पति कहलाता था और जन का शासक राजन कहलाता था। ग्राम का ग्रामीणी, विष का विस्पति, जन का राजन। राज्य अधिकारियों में पुरोहित और सेनानी प्रमुख थे। वशिष्ठ रूढ़िवादी एवं विश्वामित्र उदार पुरोहित थे। वशिष्ठ जो थे वे रूढ़िवादी थे, जबकि विश्वामित्र थे वो उदार पुरोहित थे।
सूत, रथकार तथा कंबादि नामक अधिकारी रत्नी कहे जाते थे। सूत, रथकार तथा कंबाद इस प्रकार के जो अधिकारी होते थे उन्हें रत्नी कहते थे। इनकी संख्या राजा सहित करीब बारह हुआ करती थी। राजा को जोड़कर इनकी संख्या कितनी हुआ करती थी? बारह। किसकी? रत्नी। पूरब पूरब क्या है? पूरब दुर्गा, दुर्गपति और स्पष्ट जो है जनता की गतिविधियों को ध्यान देखने वाला गुप्तचर होते थे। पूरब जो है दुर्गपति होते थे और जबकि स्पष्ट जो है जनता की गतिविधियों को देखने वाले गुप्तचर होते थे। वाजपत किसे कहते थे वैदिक काल में? वाजपत उसे कहते थे जो गोचर भूमि का अधिकारी होता था। वाजपति गोचर यानी गौ को चरने वाली भूमि का अधिकारी होता था, उसे वाजपति कहते थे। उग्र किसे कहते थे? अपराधियों को पकड़ने का कार्य करने वाला उग्र कहलाता था। ऋग्वेद में किसी तरह के न्याय अधिकारी का उल्लेख नहीं है, मतलब इनका है उल्लेख। रत्नी किसे कहते थे, पुरप दुर्गपति कहते थे, स्पष्ट जनता की गतिविधियों पर नजर रखने वाला वाजपत, गोचर भूमि का अधिकारी, उग्र अपराधियों को पकड़ने वाला, लेकिन न्याय अधिकारी का उल्लेख ऋग्वेद में नहीं है। सभा एवं समिति राजा को सलाह देने वाली संस्था थी। सभा और समिति राजा को सलाह देने वाली संस्था थी। सभा श्रेष्ठ एवं संभ्रांत लोगों की सभ्य संस्था थी। सभा श्रेष्ठ एवं संभ्रांत लोगों की संस्था थी, जबकि समिति सभा जो थी वो श्रेष्ठ एवं संभ्रांत लोगों की संस्था थी, जबकि समिति सामान्य जनता का प्रतिनिधित्व करती थी। इसके अध्यक्ष को ईशान कहा जाता था। समिति के अध्यक्ष को जो सामान्य जनता का प्रतिनिधित्व करती थी, इसके अध्यक्ष को ईशान कहा जाता था। स्त्रियां सभा एवं समितियों में भाग ले सकती थी, ये रूल था, सभा और समितियों में भाग ले सकती थी। युद्ध में कबीले का नेतृत्व राजा करता था। युद्ध के लिए गविष्टि शब्द का प्रयोग किया जाता था, गविष्टि, जिसका अर्थ होता था गायों की खोज। गविष्ट का प्रयोग किया जाता था युद्ध के लिए और जिसका अर्थ होता था गायों की खोज। दसराग युद्ध का उल्लेख, जो दसराग का युद्ध हुआ युद्ध हुआ था, उसका उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में है। यह युद्ध परुषणी यानी रावी नदी के तट पर, परुषणी यानी रावी नदी के तट पर सुदास एवं दस जनों के बीच लड़ा गया। सुदास एवं दस जनों के बीच लड़ा गया, जिसमें सुदास विजयी हुआ। सुदास विजयी हुआ। उपनिषदों की संख्या 108 बताई गई है वैदिक काल में, महापुराणों की संख्या 18 और वेदांग छह बताए गए हैं।
ऋग्वैदिक समाज चार वर्णों में विभक्त था। ये वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र थे। यह विभाजन व्यवसाय के आधार पर था। ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में, दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में ऋग्वेद की चतुर्वर्णों का उल्लेख मिलता है। इसमें कहा गया है कि ब्राह्मण परम पुरुष के मुख से, क्षत्रिय परम पुरुष के भुजाओं से, वैश्य उनकी जांघों से और शूद्र उनके पैरों से उत्पन्न हुए। दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में ये चारों वर्णनों का वर्णन किया गया। आर्यों का समाज पितृ प्रधान था। देखो, सिंधु सभ्यता मातृ प्रधान थी और आर्यों का समाज पितृ प्रधान था। समाज की सबसे छोटी इकाई परिवार या कुल थी, जिसका मुखिया पिता होता था, जिसे कुलप कहा जाता था। जिसका मुखिया कुलप, कुल का। स्त्रियां इस काल में अपने पति के साथ यज्ञ कार्य में भाग लेती थीं। बाल विवाह और प्रदा प्रथा का प्रचलन नहीं था। विधवा अपने मृतक पति के छोटे भाई यानी देवर से विवाह कर सकती थी। स्त्रियां शिक्षा ग्रहण करती थीं। ऋग्वेद में लोपमुद्रा, लोपामुद्रा, घोषा, सिकता, आपला एवं विश्वास जैसी विदुषी स्त्रियों का वर्णन है। ऋग्वेद में लोपामुद्रा, घोषा, सिकता, आपला एवं विश्वास जैसी विदुषी स्त्रियों का वर्णन है। गार्गी ने याज्ञवल्क्य को वाद विवाद की चुनौती दी थी। गार्गी नामक विदुषी ने याज्ञवल्क्य को वाद विवाद की चुनौती दी थी। जीवन भर जो विवाह नहीं करती थी स्त्री, उसको आमाजू कहा जाता था। आमाजू, अमाजू कहा जाता था। आर्यों का मुख्य पेय पदार्थ सोमरस था या वनस्पति से बनाया जाता था। मुख्य पेय पदार्थ सोमरस था या वनस्पति से बनाया जाता था। आर्य मुख्यतः तीन प्रकार के वस्त्रों का उपयोग करते थे: वास, अधिवास और उष्णीष। वास, अधिवास और उष्णीष। अंदर पहनने वाले कपड़े को नीवी कहा जाता था, नीवी। आर्यों के मनोरंजन के मुख्य साधन संगीत, रथदौड़, घुड़दौड़, द्रुत क्रीड़ा। संगीत, रथदौड़, घुड़दौड़ और द्रुत क्रीड़ा। आर्यों का मुख्य व्यवसाय पशुपालन एवं कृषि था। गाय को अधन्या यानी ना मारे जाने योग्य पशु की श्रेणी में रखा गया था।
गाय की हत्या करने वाले या उसे घायल करने वाले के लिए वेदों में मृत्युदंड अथवा देश से निकालने की व्यवस्था की गई थी। गाय को अधन्या कहा गया था। आर्यों का प्रिय पशु घोड़ा और सर्वाधिक प्रिय देवता इंद्र था। आर्यों द्वारा खोजी गई धातु लोहा थी, जिसे श्याम अयस कहा जाता था। खोजी गई धातु लोहा थी, जिसे श्याम अयस कहा जाता था। तांबे को लोहित अयस कहा जाता था। तांबे को लोहित अयस कहा जाता था। व्यापार हेतु दूर दूर तक जाने वाले व्यक्ति को पड़ी कहते थे। व्यापार तक दूर दूर तक जो लोग जाते थे उन्हें पड़ी कहते थे। लेन देन में वस्तु विनिमय की प्रणाली प्रचलित थी। ऋण देकर ब्याज लेने वाला व्यक्ति वेकनॉट यानी सूदखोर कहा जाता था। वेकनॉट, ऋण देकर ब्याज लेने वाला व्यक्ति वेकनॉट, सूदखोर। मनुष्य एवं देवता, देवता के बीच मध्यस्थ की भूमिका निभाने वाले देवता के रूप में अग्नि की पूजा की जाती थी। ऋग्वेद में उल्लिखित सभी नदियों में सरस्वती सबसे महत्वपूर्ण तथा पवित्र मानी जाती थी। ऋग्वेद में गंगा का एक बार और यमुना का उल्लेख तीन बार हुआ है। ऋग्वेद में गंगा का उल्लेख एक बार और यमुना का उल्लेख तीन बार हुआ है। इसमें सिंधु नदी का उल्लेख सर्वाधिक बार हुआ है। उत्तर वैदिक काल में इंद्र के स्थान पर प्रजापति सर्वाधिक प्रिय देवता हो गए थे। ऋग्वैदिक काल में इंद्र सबसे प्रिय और उत्तर वैदिक काल में प्रजापति सबसे प्रिय। उत्तर वैदिक काल में राजा के राज्य अभिषेक के समय राज्य अभिषेक के समय राजसी यज्ञ का अनुष्ठान किया जाता था। उत्तर वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था की बजाय जन्म के आधार पर, उत्तर वैदिक काल में वर्ण व्यवसाय की बजाय जन्म के आधार पर निर्धारित होने लगे थे। उत्तर वैदिक काल में हल को सिरा और हल रेखा को सीता कहा जाता था। हल को सिरा और हल रेखा को सीता कहा जाता था। उत्तर वैदिक काल में निष्क और सतमान मुद्रा की इकाइयां थीं। निष्क और सतमान मुद्रा की इकाइयां थीं, लेकिन इस काल में किसी खास भार, आकृति और मूल्य के सिक्कों के चलन का कोई प्रमाण नहीं मिलता। किसी खास भार, आकृति और मूल्य के सिक्कों के चयन का, ए, चलन का कोई प्रमाण नहीं मिलता। सांख्य दर्शन भारत के सभी दर्शनों में सबसे प्राचीन है। इसके अनुसार मूल तत्व 25 हैं, जिनमें प्रकृति पहला तत्व है। मूल तत्व 25 हैं, जिनमें प्रकृति पहला तत्व है सांख्य दर्शन के अनुसार। सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है। इसी उपनिषद में यज्ञ की तुलना टूटी नाव से की गई है। गायत्री मंत्र सावित्र नामक देवता को संबोधित है, जिसका संबंध ऋग्वेद से है। सवित्र नामक देवता को संबोधित है गायत्री मंत्र, जिसका संबंध ऋग्वेद से है। लोगों को आर्य बनाने के लिए विश्वामित्र ने गायत्री मंत्र की रचना की थी। उत्तर वैदिक काल में कौशाम्बी नगर में प्रथम बार पक्की ईंटों का प्रयोग किया गया है। कौशाम्बी नगर में प्रथम बार पक्की ईंटों का प्रयोग। महाकाव्य दो है, महाभारत एवं रामायण। महाभारत का पुराना नाम जय संहिता है। यह विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य है। गोत्र नामक संस्था का जन्म उत्तर वैदिक काल में हुआ। गोत्र नामक संस्था का जन्म उत्तर वैदिक काल में हुआ। वेदांत दर्शन के मौलिक ग्रंथ ब्रह्म सूत्र या वेदांत सूत्र की रचना बदरायण ने की थी। वेदांत दर्शन के मौलिक ग्रंथ ब्रह्म सूत्र या वेदांत सूत्र की रचना बदरायण ने की थी। तो तो लूसेंट के अनुसार हुआ। इसमें कुछ टॉपिक हैं, प्रमुख दर्शन एवं उनके प्रवर्तक। तो चार्वाक जो दर्शन था उसके प्रवर्तक चार्वाक थे। योग जो दर्शन था उसके प्रवर्तक पतंजल थे। सांख्य दर्शन था जो सबसे प्राचीन दर्शन माना जाता है भारत का, उसके जो प्रवर्तक थे वो कपिल मुनि थे। कपिल मुनि थे। न्याय दर्शन के प्रवर्तक गौतम, पूर्व मीमांसा के दर्शन जो है उसके प्रवर्तक जैमिनी, उत्तर मीमांसा के प्रवर्तक बादरायण और वैशेषिकी दर्शन के प्रवर्तक कणाद या उलूक थे। चार्वाक चार्वाक, योग पतंजलि, सांख्य कपिल, न्याय गौतम, पूर्व मीमांसा जैमिनी, उत्तर मीमांसा बादरायण, वैशेषिक कणाद या उलूक। अगला है ऋग्वैदिक कालीन नदियाँ। तो ऋग्वैदिक कालीन नदियाँ जो थीं, एक नदी थी क्रुभ, जिसका आधुनिक नाम कुर्रम है। क्रुभ कुर्रम। एक नदी थी प्राचीन काल में कुभा, वर्तमान में नाम है काबुल। वितस्ता वर्तमान में झेलम कहलाती है। आस्किनी वर्तमान में चिनाब। परुषणी रावी। सतुद्री नदी वर्तमान में सतलज, सतुद्री सतलज। विपाशा आधुनिक व्यास, सदानीरा, गंडक नदी को प्राचीन काल में सदानीरा कहते थे। द्रसदत्ती, दसद्रत्ती मतलब घग्गर। गोमती गोमल कह, कहलाती है आजकल, पुराना नाम गोमती। सुवस्तु पुराना नाम है, आधुनिक नाम स्वात। क्रुब को कुर्रम, कुभा को काबुल, वितस्ता को झेलम, आस्किनी को चिनाब, परुषणी को रावी, सतुद्री को सतलज, विपाशा को व्यास, सदानीरा को गंडक, द्रसदत्ती को घग्गर, गोमती को गोमल, सुवस्तु को स्वात। अगला है ऋग्वेद, ऋग्वैदिक कालीन देवता। तो इंद्र जो देवता थे, ये युद्ध का नेता एवं वर्षा का देवता माना जाता था इंद्र। अग्नि को मनुष्य के देवता और मनुष्य के बीच मध्यस्थ माना जाता था यज्ञ को, ए, अग्नि को, सॉरी। वरुण, वरुण पृथ्वी एवं सूर्य के निर्माता, समुद्र का देवता, विश्व के नियामक एवं शासक, सत्य का प्रतीक, ऋतु परिवर्तन एवं दिन रात का कर्ता वरुण माना जाता है। घौ, घौ आकाश का देवता, सबसे प्राचीन देवता घौ माना जाता है। सोम वनस्पति देवता है, सोम जो है वनस्पति देवता है। ऊषा प्रगति एवं उत्थान देवता है ऊषा। अश्विन विपत्तियों को हरने वाला देवता अश्विन। पूषन पशुओं का देवता पूषन कहलाता है। विष्णु विश्व के संरक्षक एवं पालनकर्ता विष्णु, विश्व के संरक्षक एवं पालनकर्ता विष्णु। मारुत आंधी तूफान का देवता मारुत कहलाता है। तो ये तो लूसेंट बुक से कुछ एक्सप्लेन हुआ वैदिक काल का। नेक्स्ट पार्ट में किरण बुक से आएंगे, तब तक कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन है लूसेंट की ही ऑप्शनल वाली। ऋग्वैदिक काल का समय 1500 ईस्वी पूर्व से 1000 ईस्वी पूर्व माना जाता है, तो उत्तर वैदिक काल का समय कितना माना जाता है? तो अभी हमने बताया 1000 ईस्वी पूर्व से 600 ईस्वी पूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन तीसरा, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ। तो आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ श्रेष्ठ या कुलीन। फोर्थ क्वेश्चन, प्रारंभिक आर्यों के बारे में निम्न कथनों में से कौन सा सही नहीं है? वे संस्कृत बोलते थे, सही है। वे घुड़सवारी करते थे, सही है। वे कई झुंडों में भारत पहुंचे, सही है। वो मुख्यतः नगरों में निवास करते हैं, ये गलत है, तो यही वाला सही है। पूछ रहा है ना कौन सा सही नहीं है। नेक्स्ट है, इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो जौ का था, गेहूं का था, चावल का था, लेकिन तंबाकू का ज्ञान उनको नहीं था।
उत्तर वैदिक काल के वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापकों को किस नाम से जाना जाता था? तो जो वेद विरोधी थे, ब्राह्मण विरोधी जो धार्मिक अध्यापक थे, उनको श्रमण कहा जाता था। श्रमण श्रमण। वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग क्या है? तो वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग जो है सुलभ सूत्र है। वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग जो है सुलभ सूत्र है। सुलभ सूत्र। किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृत के बारे में सूचना दी गई है? तो ऋग्वे ऋग्वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है। किस को उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? तो सबसे पहले वेद लिखे गए, फिर ब्राह्मण ग्रंथ लिखे गए, फिर आरण्यक लिखे गए और फिर उपनिषद लिखे गए। वेद, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद, ये जो है ये सही क्रम है वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का। वेदों की संख्या चार। कौन से तीन वेद संयुक्त रूप से त्रयी या वेत्रदयी कहलाते हैं? तो ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद को, तीन ये वेद हैं जो ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, इनको त्रयी या वेद त्रयी कहते हैं। भारत के राज चिन्ह में प्रयुक्त होने वाले सबसे शब्द, सबसे प्रिय शब्द सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? तो ये मुंडक उपनिषद से लिया गया है। कहाँ से? मुंडक उपनिषद से, सत्यमेव जयते। ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय पशुपालन। ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? पशुपालन था। भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ कहा जाता है तो भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ सामवेद कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सामवेद। अच्छा, प्रथम विधि निर्माता कौन माना जाता है? तो प्रथम विधि निर्माता ना तो चाणक्य माने जाते हैं, ना तो चंद्रगुप्त माने जाते हैं, ना सेल्यूकस माने जाते हैं। अगर माना जाता है कोई तो वो है मनु। कौन है? मनु। कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ है श्रीमद् भागवत गीता। श्रीमद् भागवत गीता कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ है। ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख रूप क्या है? तो ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख रूप जो है वो गोधन है। क्या है? गोधन। ऋग्वेद के किस मंडल में शूद्र का उल्लेख पहली बार मिलता है? तो ऋग्वेद के दसवें मंडल में शूद्र का उल्लेख पहली बार मिलता है।
पुराणों की संख्या अठारह है, सभी जानते हैं। वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना था? तो वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से प्रकृति की उपासना मुख्य लक्षण था। किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? तो ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग इंद्र देवता के लिए हुआ है। सुल्भ, नेक्स्ट क्वेश्चन बाईसवां है, शुल्ब सूत्र किस विषय से संबंधित पुस्तक है? तो शुल्ब सूत्र जो है ज्यामिति विषय से संबंधित पुस्तक है, न ज्योतिष से, न गणित से, न खगोल से, ज्यामिति से संबंधित पुस्तक है शुल्ब सूत्र। अस्तो मा सदगयम तमसो मा ज्योतिर्गयम मृत्योर्मा अमृतम गमया कहाँ से लिया गया है? अस्तो मा सदगयम तमसो मा ज्योतिर्गयम मृत्योर्मा अमृतम गयम, ये लिया गया है उपनिषद से। आर्य भारत में बाहर से आए और सर्वप्रथम बसे थे कहाँ? पंजाब में। न समा सामा तट में बसे, न प्राग ज्योतिष में बसे, न पांचाल में बसे थे, पंजाब में। अच्छा, कुछ सुमेल करना है, सुमेल कीजिए। तो ऋग्वेद के आगे लिखा है होता या होत्र, यजुर्वेद के आगे लिखा है अधर्वायु, सामवेद के आगे लिखा है उद्गाता या उद्धृत, और यथर्व यथर्ववेद के आगे लिखा है ब्रह्मा। तो इसमें सभी सही है। ऋग्वेद के आगे होता या ये होत्र लिखा है, तो ये जो ऋग्वेद का यज्ञ करता था तो उसे होता या होत्र कह लेते। यजुर्वेद में जो यजुर्वेद के अनुसार जो यज्ञ करता था वो अधर्वायु कहलाता था। सामवेद के अनुसार जो यज्ञ करता था उद्गाता या उद्गात्र कहलाता था, और यथर्वेद के अनुसार जो यज्ञ करता था वो ब्रह्मा कहलाता था। ये सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेदों को अपौरुषेय क्यों कहा गया है? तो वेदों को अपौरुषेय इसलिए कहा गया है क्योंकि वेदों की रचना देवताओं द्वारा की गई है। वेदों की रचना देवताओं द्वारा की गई, इसीलिए वेदों को अपौरुषेय कहा जाता है। अच्छा, वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक या तो उलूक कड़द थे। कौन थे? उलूक कड़द। मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? अभी हमने बताया था मीमांसा या पूर्व मीमांसा के जो प्रतिपादक थे, ये जो दर्शन शास्त्र था मीमांसा या पूर्व मीमांसा, तो इसके प्रतिपादक जो थे वो जैमिनी साहब थे। कौन थे? जैमिनी साहब थे।
नेक्स्ट है, वेदांत या उत्तर मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? देखो, पूर्व मीमांसा को मीमांसा भी कहा जाता है, उत्तर मीमांसा को वेदांत भी कहा जाता है। तो इसके जो प्रतिपादक थे ये बादरायण थे। कौन थे? बादरायण। नेक्स्ट है, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? तो नवा मंडल ऋग्वेद का पूर्ण रूप से सोम को समर्पित है। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध यानी दसराज युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया? तो परुष्णी। किस नदी के तट पर? परुष्णी नदी के तट पर लड़ा गया। धर्मशास्त्रों में भूराजस्व की दर क्या है? तो धर्मशास्त्रों में भूराजस्व की दर एक बटे छः है। धर्मशास्त्रों में भूराजस्व की दर एक बटे छः है। आठ सौ ईस्वी पूर्व से छह सौ ईस्वी पूर्व का काल किस युग से जुड़ा है? तो आठ सौ ईस्वी पूर्व से छह सौ ईस्वी पूर्व का काल ब्राह्मण युग से जुड़ा है। ब्राह्मण युग से जुड़ा है। किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई? तो धर्मशास्त्र के काल में। ना तो ऋग्वैदिक काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई, ना उत्तर वैदिक काल में हुई, ना उत्तर गुप्त काल में हुई। धर्मशास्त्र के काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई। एशिया माइनर स्थित बोगाज कोई का महत्व इसलिए है कि एशिया माइनर में जो स्थित है बोगाज कोई, इसका महत्व इसलिए है कि वहाँ जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनमें छह वैदिक देवताओं इंद्र, वरुण, मित्र, नाथ का उल्लेख मिलता है। जो बोगा, बोगाज कोई का महत्व इसलिए है क्योंकि वहाँ जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उनसे इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य इन चार देवताओं का उल्लेख मिलता है। छत्तीसवां क्वेश्चन, गायत्री मंत्र यानी देवी सवित्र को संबोधित जो गायत्री मंत्र है किस पुस्तक में मिलता है? तो ऋग्वेद में मिलता है। न्याय दर्शन को प्रचारित किसने किया? गौतम ने। प्राचीन भारत में निष्क से जाने जाते थे, सवर्ण आभूषण को निष्क कहते हैं। स्वर्ण जो आभूषण थे सोने के बने हुए आभूषण, सोने के बने हुए आभूषणों को प्राचीन भारत में निष्क कहते थे। योग दर्शन के प्रतिपादक कौन है? तो योग दर्शन के प्रतिपादक पतंजलि हैं। न्याय दर्शन के प्रतिपादक गौतम हैं। पूर्व मीमांसा और पूर्व मीमांसा के प्रतिपादक जैमिनी हैं। ब्राह्मण दर्शन के प्रतिपादक शंकराचार्य हैं। अगला है उपनिषद पुस्तकें हैं, तो दर्शन पर, उपनिषद जो पुस्तकें हैं ना धर्म पर हैं, ना योग पर, ना विधि पर, ये दर्शन पर हैं। तो लूसेंट वाली ऑप्शनल बुक से 40 क्वेश्चन कंप्लीट हुए।
नेक्स्ट पार्ट में 40 से और क्वेश्चन आएंगे और किरण बुक का डिटेल में जितना हो पाएगा उतना पढ़ाएंगे। वैदिक काल एक दो पार्ट में एंड कर दिया जाएगा। इससे बाद वीडियो को बार बार एकांत मन से सुने और दो तीन बार जब आप सुन लेंगे बिल्कुल आपके माइंड में फीड जैसा हो जाएगा। Thanks for watching and hearing.